पिश्व भर में लोगों से कहना चाहता हूँ, कम, मेक इन इनिया प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी समूचे राष्टर की तरप से बाबा केदारनाथ धाम पहुचकर आज छठी बार बतोर प्रधान मंत्री भगवान का रुद्रा भिशेक करेंगे और कार्या भिशेक करेंगे परदान्मंत्री नरिंद्रवोधी पहुच चुके है श्रीबाबा केदारनाथ के धाम में बाबा केदारनाथ के धाम में पहुचकर भगवान के स्तुती करने के लिए पहुचे हैं और साथी साथ धन्मंत्री नरेंद्र मोदी जो कि राष्ट निर्माल का संकल्प लेकर भारत को जगत गुरु बनाने के लिए अहर्दिश प्रयासरत हैं, अहर्दिश प्रतिबद्ध हैं, पहुच चुके हैं बाबा के दारनाथ के धाम में यह असाधारन अद्भुत और अलोकिक धाम है, अकल्पनी है, रूप से इसका विस्तार किया जा रहा है, पुनर्दिर्माल किया जा रहा है, पुनर्विस्तार किया जा रहा है और सबसे बड़ी बात ये कि भगवान शंकर के इस धाम को पुनर विस्तार देने की कामना साल 2013 में जब यहाँ पर जल प्रले सरीखी स्थिती आई थी तब से प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी के मन में था इस समय प्रधान मंत्री नरिंद्र मोदी अभिवादन स्विकार कर रहे हैं गणमान व्यक्तियों का श्रीक बद्री के दार नाथ धाम के लोगों का यहाँ के वेदपाठकों का यहाँ के आचारियों का यहाँ के मनीशियों का और उन्होंने स्वागत किया प्रधान मंत्री न केदारनाथ के धाम में नागेंद्र हाराय तिरलो चनाय भस्मांग रागाय महेश्वराय नित्याय शुधाय दिगंवराय तस्मय नकाराय नमह शिवाय किस रूप में रुद्राविशेक होता है आप बताएं और साथी साथ किस रूप में प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी यहां पूजा करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी द्वार पर पहुच गये हैं और शद्धावनत हैं विन्यावनत हैं आदियोगी के दर्बार में प्रधानमंत्री महदै भगवान के दर्नाजी के प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी भगवान शंकर के प्रतुन की आदाध आस्था है आदियोगी के लिए कर्मयोगी यहां पर रुद्राभिशेक कर दे पहुचे हैं इससे पहले प्रधानमंत्री के रूप में पांच बार प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी बाबा के धाम पहुचे और यह छठी बार है जब प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी यहां पहुचे हैं प्रदाद मंत्री नरेंद्र मोदी 3 मई 2017 को बाबा के धाम पहुचे 20 अक्टूबर 2017 को बाबा के धाम पहुचे 7 नमबर 2018 को बाबा के धाम पहुचे 18 मई 2019 और फिर गत वर्ष 5 नमबर 2021 को केदार पूरी पहुचे भगवान शंकर के इस धाम को महिमा एवन गरिमा के रूप में सुसज्जित व्यवस्थित और इसका पुनर नर्मार और पुनर विस्तार करने की कामना प्रदान मंत्री नरेंद्र मोदी में सदेव रही साल 2013 में यहाँ जब जल प्रले सरीखे स्थिती आई जब आपदा आई जो कि देश के भीशर प्राकृतिक आपदाओं में से एक है तो गुजरात के ततकाली मुख्यमंत्री के रूप पे उन्होंने आप इच्काशी क्यों तरही में प्र Ci 드ी आप भीश्ता आप शाजिए में के ख़याँ मेन प्रॉपत मिड स्सक्शधे जल प्रिज्यां क्या थैन्हों ख़यान ़क्यान अप्रादल Кे जोड़ूमुचंट रातम्हश्द कर दो के सलेख üçान्तकव भि हन्त्र क्रीश्दध यांट्धिण गार्टम्हाम। से सुंध्रफ्व कि प्रथ्ष्णाव छंत्र क्रेविभ्डभख़ भि शुड्रो थे वर्था क्रणनादÉ प्रदीशाओ वसवो देवाता, अरुद्रा देवाता, नित्या देवाता, मरुदो देवाता, विस्वे देवा देवाता, प्रेहस्पद्र देवा देंद्रो देवाता, वरुनो देवाता, ओम्यो हो शांते इंतारिक्षागं शांते है प्रिधवे शांते आता हा शांते हो खाधाया हा शांते है वानस्पताया हा सांत शुरे देवा हा सांत ब्रह्मा शांते है सवगं शांते है शांते रेवा, शांते हे, सामा, शांते रेदे, ओम भिस्पानि देवा, साविता दुनिता, निपराशो भात, यवरांत अन्ना आशो भात, ओम सांते, सांते, सांते रहात। लुआ यहां प्रमात्रने पुरान पुरसोत माया स्रीमद भगतों महापधास्या विष्णु राध्या प्रवट्मान अस्या अध्याप्रम्बने दिद्या प्रारव देश शेज़रहाग्ल पे ब्रवेव शेजमन मंत्रे अस्तारिस्तमी कली उडे कली प्रदम चरणे जामू बपे भारत खंटे भारत वरसिया अर्यावटतां तिर्गले हे मुटत कदे नांव थे से केदार खंटां तुर्ण दामन्दार पूरक्डे चीन हंगा मदु मुटत करदा मंदार पूरक्डेश्यर कि यदारे सुष्व सवच्षेत्र इंनल नाम सम्वस्रे रहो शूर अपना नाम नाम गट्र अपना नाम गुपू मा एलियन समय है स्री नरेंद्रताम नरेंद्रन धामुदार्धास मोधी महाभागा भारत अस्याव प्रधान मंत्रे प्रधान शेवकर्श्या भुवे कुन्ट हिमाले स्विनात्राकर शिमानम् महामृतिनयय केदारे सर जोतरलिंग, सनिलों अम्रिकाल, वेलायां, प्रातकाल, वेलायां, यथा लब्दो, पचारणित, ज्ञाने नहां, सरवेशाम, राश्रिय जाँ जाँ ख bottleneig उम्यास एकां धंतो स्थाष्यत थैकांउ दो गंगर्ण ग उति कांज वर्त्य डित्त अम्याण आ्म्यास सिव शान काल आ मास्टु भांद वर् नरौंगा जो ब्ली कांई झुज खीर्कांद के तरिकांद आ्म्यासृ तविदुर्बनांते परप्रणानम पुरजस्ताने विश्वाजगते कारुणमे शरंगा तसमे नमाविक नभिना शनाया गंगनवदे नमाव अम्मुकेते तांबो लं लायन युगरेका जलकला ललाठे कास्मे आउविक नभिनासते गले मौक्ते कलता स्मुरातांचे शाठे प्रेधो बातिताथे हाट कमये भजामी तौंकोरे नगपतिकिशोरे माविरता स्वाबादा विनको नभानश्तानिचो मनुस्यो मन्सचादे नाविस्वते नसंसरा प्रग्याई श्रम्ग्वान की जाई उन्भवास्णवार्टरा व्राते राथो प्राणाहित्व नामासो स्मिभावाते दिहार निंगाम चांतार निंगाम स्रीशो लगाने अदुख भाजम केदार तीले सुरपूजितनतां केदार आधम मनसस्परामे केदार आधम स्रीशास्मरामे सामशतां सिवाय नमामा अम्पाया हा मेझे घ्यांपाया अधिशो पायो दिल्याम तारिक्षे पायो धाधा पायाष्वादे ब्रादे साहा सांत्व मायन माः अम्पन्सर्वें प्यास्णारं शमरार प्यामी आधियो अधिया साहाध। अम्शो जस्ताम्रो आधम्ठव प्रभर्व समंदला हा जे छे नहांखम। प्रुद्राः अवेको तिक्ष्योस्ता हां सास्रासो वेकां गुमें काहे माहे अम्मधु बातारिकायते मतुक्षरांते सिंदागां मास्राई नहा शंतो नहादे तालपस्वास्वास्वतां शुष्ष्वातुम्मधु रांगो तिर हुष्ष्णिक्ति प्यव्यंक्राः शुष्णि रांगो आममस्थे रुद्रमन्दभाउ दोता आगव्नमाः वाव व्रुजामूत ते नमाः जाते भुदःसि वाता नोर्घौराः भाप कास्णि प्रिवर्ट सभरी सिवां कि ततां पुर्माएकं सिदे पुरुखन जगता सिवे नवाचा सान्वा गिलिसाच्छा बदाम सी जढवाना हा सर्वगिडत्न गंच भंच भंच असता अत्योः चाद दिवक्ता अध्यो विचागा आहें चसर्वाजं भयं तुस्र्वा सजादु धान्वा धराचेह पारासुवा असो जस्ताम्रो अरोणा उद परप्रुष सवं गला हाजे चेना प्रश्ता आपितो तिक्षो स्टाहा स्टासो बेखा दुमेयाए महे आशो जो पसर्वति निकर्थिवो विलोहिता हा उतनांगोपा अत्रसन अत्रसन अत्रहा जाहा सटस्वो प्रिणा जातिना नामास्को नेलाग्रिवायसास्ता चाया मेटोके अधोजे अससत्वा नोहं ते द्योका अन्हार रहुच धन्गस्तन भायो राद्यों चामा जाश्यते हस्ताइखवाः पराता भड़ भुपपाः इच्छंधनों कभदिनों मिसल्जों भानवा भुपपाः अनेशन नसज प्रित्यों मुक्षिया माम्रतात्रा व्यम्भगं याजाम है सुगंधें कुष्वधनम्मा उर्वारुकमिवा वंधनां पृत्यों मुक्षिया माम्रतात्रा व्यम्भगं याजाम है सुगंधें पति वेदनम्मा उर्वारुकमिवा वंधना दिर्वों चिया माम्रतात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्रात्र योर्यांगेळकां चादासकां निर्मांव वेनागे रंद्रकाल यादा गितम् चने प्रुट तधा साथ्तं गव्त्रयकन सुद्री पूंगता एता स्वास्तं मयाः शंकल पेश्वर्पितं तो इभो उड्रांग्राप्ता वुड्रांगो आंत्रे दर्लांत्रिगुना कारम् प्रिकम् प्रिध no क्वें पडिध animा। प्रिशाखे विलपत्वे जाद्वे कोमले स्वे सिवापना। नमा बिल्वने चकवने चनमा भर्मिने चवरुफिने चनमा। सुर्दायच सुर्द सरिन्यायचनमा दन्धल्यायचनमा। सुर्द सकता कातर हुव और य। प्रियाचनमा दन्धल्याचनमा। पिस्टकानु जद्धालो कागया हरन्ना ओम महाम। बंदे देव उमापतन सरगरों, बंदे जगारघारन। बंदे पन्दक पोषणं अम्रिकतक्या। बंदे पसून्नां पतिय। बंदे सूरसा सांक वन्निनायन। बंदे उन्दा प्रिय। पंदे भाक्त जराँ शेंच्य बर्डम, पंदे सिमां शंकरम, बग्यताया अर्भवान की छेट्षै अम्माहां अम्माहां, प्रणी आस्टे साहस्रां कामाला बले बाताया पलयो, यदे गोने तास्मने जामुता अने तरकामालां, गदो भाक्त देका परण दिमसो चाक्र भपुशात्र याना अव्रच्छाय श्रेवोरार जागांधि जागतां, नमुने दिष्टाया प्रियादव दविष्थाया चानमा, नमाचो दिष्थाया स्मानार्यमाहिष्थाया चानमा, नमवार सिष्थाया मत्रेव यानाया भिष्थाया चानमा, नमचार व असमय ते ददिमी ते शरवाया चानमा साम्स्राय सिवाय नमॉंनामाः। आत्मा तुंगिल्दा तुंगरे जामते साचरा प्रासरे रंभयम। फूजाते विष्योगोगरचना निंतार्शमादे निस्तवे संचादा पलयो प्रदक्षने स्तोचाई सर्वांगिरो यत्याद कर्म करो मितार्थ खिलं संभोत वाराधिनां। प्रचान तप्रां वयंतां बजामा वयंतां जगर्साचिरूपं नमामा सलेकं निहाना निरालं भानिसां भवांधो दिवोतं सलयं ब्रदामा। ज्वाण अ ज्याए कर्माथव् वाण ज्वास्वन निय्पा बानशम् आप्रादम् प्रितम इंप्पा सरमेकर्चमस्वाज ज्याए कर्माथव ज्री महादेवसंभों अरिष उम्माथ ओग्याया प्राशंगरस्या त्रेगोवन जय खांडवी चार्जनस्या याया काला गवस्या जर्वितरणे सेत्य बंदे समुत्रे याया रावाय सोनव अवसति कमने लक्ष्मने सक्ति विन्ने साया प्रासे दिला पे पाशत तवड्रे साग वसक्यम्दाः साडवे खवंत्र सकिना सावे शंद विरामया शावे बद्धानी पस्यंगो माका से प्रुगभाद रगवे उतिना खंवाल इंकिर्की जय ओम्दार माता पुने तारे काए एक रभान अमालां कितर से खळाया दिव्यान बराये चादिवां बराया तशाना सिवाये ते नमार सिवाया कि दिवासे नंके द्रटान। सचत्तां बिराजे वाइदे वाहितं यदाए हो आदेश्में भूस्रा में आने कुछ सब्सक्राइद jesteśmy सब्सक्राइद आज़ाए हुआए हुआए ह को अभावाना आपको आशी सक्ती में कुल महादेव लेक पुने एक नमए झिर्श का टुनिदूनर है छाए लुजए पधे आपरुभुजाके प्याव सध्योश्य तंधा लुजए दिफ़कलन द्राते ही तामसरव पापपशय दुभुतां प्रदे चांते पर्यतवास्थवामे ही ओ गिन गिने जो ओई हुआख्याव.. लुजए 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 मत रहना था है नमाने शंभो, नमाने शंभो, नमाने शंभो, नमाने कर्ण्या कराध वाष्या, भ्यांकरं वाति सरा नमाने, नमामी ताता रमवे सेताना, नमामी सुमे सुमे समादो, सरवे भवांत सुरिणा, सरवे शंत दिरापया, सरवे भर्तारिपस्यंतो, मागा से तगवादवे. कि यातना करता हुआ आशाई सकतते हैं, भर्तारिस के कैंगे। कि यातना करता हुआ, मुने सकत्कि यातना कार sz가 है गाइं से लोगी जैसे बाइं से लोगा है महाद्रि पार्ष्वे च तटे रमंतं संपूज्यमानम सततम मुनींद्रई सुरा सुरई यक्ष महोर गाद्यई केदार मीशम शिवमेक मीडे जो भगवान शंकर परवतराज हिमाले के समीप मंदाकिनी के तट परिस्थित केदार खंड नामक श्रंग में निवास करते हैं मुनीश्वरयो द्वारा हमेशा पूजित हैं देवता यक्ष किन्नर नाग जिनकी हमेशा पूजा करते हैं उन्हीं अदुत्तिये कल्याडकारी केदारनाथ नामक शिवकी मैं स्तुति करता हूँ प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी आधियोगी के स्तुति करने के लिए पूजा आर्चना करने के लिए धाम में पहुचे उन्होंने विदिवत पूजा आर्चना की भगवान शंकर के वाहन नंदी को प्रढाम करते हुए और विधिवत परंपरागत तरीके से पूजा अर्चना की एक जन्नायक के रूप में एक कर्तब्य परायण, प्रधानमंत्री के रूप में धर्म परायण, राश्ट्र सेवक के रूप में श्रधावनत हैं, विन्यावनत हैं, श्रिकेदारनात धाम में राश्ट्रनायक पुत्यानगर स्क्रेटिति के जययात्र 20 seç प्रदानमंत्री नरेंद्रमोधी इस अहरदन गेइस जारी है और जब विश्ष्ट धामों पर प्रधानमं परन्दमोधी पहुष तो राश्नगर की कामना मन में होती है विश्व कल्याड की कामना मन में होती है और कामना ये भी होती है और निश्चित तोर से वो भावना भी बलवती होती है जिसमें कहा गया है हे प्रभू हमें ऐसे शक्ति दे जिसे विश्व में कभी कोई चुनोती हमें न दे सके हे प्रभू हमें ऐसा शुद्ध चरित्र दे जिसके समक्ष संपूर विश्व नतमस्तक हो जाए हे प्रभु हमें ऐसा ज्यान दे जो कि स्वैंग स्वीकृत कंटका की रण मार्ग को भी सुगम कर दे ये भावना भी यहां आकर बल्वती होती है राश्ट निर्माण की कामना यहां पर और जादा गाड़ी होती है संकल्प से सिद्धी का जो मंतर है वो यहां पर और मजबूत होता है द्रण होता है नई उर्जा से ओजस्वी तेजस्वी यशस्वी परधान मंतरी यहां से अभिभूत होकर राश्ट निर्माण में अहर्णिष प्राण प्रण से जुठ जाते हैं और इसी क्रम में आज छटी बार पहुचे हैं श्री केदारनात धाम भगवान के धाम में प्रधानमंत्री नरिंद्रमोदी ने पहुचकर अपने उस संकल्प की सिद्धिका भी प्रमार साक्षात प्रमार दिया है जब साल 2013 की आपदा के बाद उन्होंने पुनर दिर्मार और पुनर विस्तार की जो कामना की थी और उन्होंने कहा था उसे करने के लिए जो राजिनितिक कारणों से ततकाली सरकारों दोरा नहीं माना गया लेकिन बाबा को ये शाहिद निश्चित कर रखा था कि मुख्यमंत्री के तौर पर नहीं प्रधानमंत्री के तौर पर उन्हें बाबा के इस धाम के विस्तार का पुनर विस्तार का पुनर दिर्मार का रूपांतरन का कायांतरन का मौका मिलेगा और वो साक्षात परिलक्षित होता है इस दिव्य धाम में पहुचकर छटी बार प्रधानमंत्री के रूप में पहुचे हैं राश्टनायक प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी यहां पहुचकर वो भावना भी वल्वती होती है जिसमें हम कहते हैं हे प्रभूस वीरवरती भावना हमें इस भूरती होती रहे जो उच्चतम आध्यात्मिक सुख एवंग महानतम एहिक समर्धि प्राप्त करने का एक में वो श्रेश्टम साधन है और साथी साथ जो तीवर और अखंड धेयनिष्ठा हमारे अंतहकरण को सदयव जगाती रहे वो तीवर धेयनिष्ठा यहां आकर और प्रगाड होती है वो तीवर धेयनिष्ठा यहां आकर और ज़्यादा प्रज्वलित होती है और ज्यादा प्राण प्राण से राष्ट निर्मार की संकल्पना को साकार करने के लिए उस भाउना को और बल्वती करती है अगर साल दोहजार तेरा की बात करें जब गुजरात के ततकाली मुख्यमंतरी के रूप में प्रधान मंतरी निर्यंद्र मोदी ने केदारनाध धाम की प्राकृतिक भीशला आपदा के बात पुद्नर निर्मार की बात कही उसमें तकरीबन अगर आकड़ों की बात करें तो 6,000 से ज़्यादा लोग लापता हो गए थे, 1,000 लोग मारे गए थे, 4200 से अधिक गाओं का संपर्ख तूट गया था, 991 अलग अलग जगों पर लोगों के आधिकारिक आकड़ों के अनुसार मृत्य होई थी, 11,000 से ज़्यादा मवेशी बाढ़ में बह गए थे, 1309 हेक्टेयर भूम बाढ़ में तबाह हो गई थी, 2141 भवनों के नामों निशान मिट गए थे, 100 से ज़्यादा छोटे मोटे होटल धोस्त हो गए थे और बीच में पढ़ने वाला गवरीकुर्ण से ये मार्ग में रामबाल का इलाका पूरी तरह विलीन हो गया था, जलप् आकर साकार हो रही है, अब केदारनात धाम एक दिव्व भव नव्व धाम के रूप में विक्सित हो चुका है, और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी आज पहुचे हैं, यहाँ पर रुद्राभिशेक उन्होंने किया है, और अब वो कार्याभिशेक भी करेंगे, प्रधान मं संयोग जब वहाँ इनके जननायक भी मौजूद हैं, बाबा के दरबार में रुद्राभिशेक और कार्याभिशेक करने के लिए तो यह अद्भुत संयोग बनता है, जनता जनारदन का अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं, प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी, राष्टनायक नर नरेंदर मोदी इस समय नर नारायन की पूजा के बाद नर नारायन स्वरूप में देश की जनता जनारदन का अभिवादन स्वीकार कर रहे हैं, जो की एक जहलक पाने के लिए यहाँ पर मौजूद हैं, प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के संकल्प की सिध्ध का प्रमाड है श्रीकेदारनाद धाम, श्रीकेदारनाद धाम के अगर बात करें तो इसके पुनर दिर्माड, पुनर विस्तार, रूपांतरन और कायंतरन की हर निश्प्रक्रिया लगातार जारी है, साल 2014 में प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के पदारूड होने के बाद, अगर देखें त अब तक पहले फेज का काम पूरा हो गया है, और प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी अद्भुत छटा का अवलोकन कर रहे हैं, बेहद विहंगम द्रिश्य है, अतुलनिया और अलोकिक आध्यात्मिक अकल्पनिया और अविश्वसनिये छटा है, इस पूरे केदार धाम की, जो जानकारी दे रहे हैं, उत्तरा खंड के मुख्यमंतरी पुश्कर सिंधामी, और साथी साथ शिरिक बद्री केदार्दाद धाम से संबंधित अधिकारी गड़, उत्तरा खंड के राज्यपाल और उत्तरा खंड के मुख्यमंतरी सभे प्रधान मंतरी नरेंदर मोदी के साथ हैं और साथी साथ यहां पर बद्री केदारणाद धाम के अनेक वरिष्टा धिकारी मौजूद हैं जो कि बता रहें कि किस तरीके से रूपांतरर और कायांतरर हुआ है इस पूरे धाम का इस दिव्य धाम की अगर बात करें तो पहले चरल के परियोजनाओं का काम पूरा हो च शेक और कार्यान जली भी प्रस्तुत करने जा रहे हैं प्रदाद मंतरी नरेंद्र मोदी एक अद्भुत उपहार देने जा रहे हैं श्रद्धालूओं को अद्भुत उतभार उपहार देने जा रहे हैं साधकों को जो कि यहां से गौरी कुंड से लेकर भगवान के दारना से आय जा सकता है घोडों और खचरों के जरी आय जा सकता है पैदल आया जा सकता है ये दूरी तक्रीबन गौरी कुंड से 16 किलो मीटर पड़ती है लेकिन जिस परियोजना की शुरुवात प्रधानमंतरी दरें द्रमोधी कर रहे हैं ये महत्वा कांक्षी परियोजना गौरी होगा ये अनुभो भी बाबा के धाम में शद्धालूगों और साधकों के आने पर ये बेहद ही यातायात को सुगम करेगा प्रधानमंतरी नरेंद्रमोधी ने रोपवे जो की रोपवे गौरी कुंड से लेकर श्रीकेदार नाथ धाम तक का जिनर्मान किया जाएगा और इसकी दूरी 9.7 किलोमीटर होगी एरियल डिस्टेंस जो होगा उसका उन्होंने आधार शिला रखी है और अगले छे वर्षों में ये पूरी की पूरी परियोजना निश्चित तोर से पूर्ल कर ली जाएगी इस समय प्रधानमंतरी नरेंद्रमोधी भगवान के दारनाथ धाम के परिसर में हुए विकासकारियों का मुआ éta कर रहे हैं निरक्षण कर रहे हैं और साथी साथ बुजा रहे हैं भगवान जगद गुरू आदी शंकराचारे की समाधिस्तली की तरफ आदी शंकराचारे की वह समाधिस्तली जो साल 2013 के जलप्रले में पूरी तरीके से नश्ठ हो गई थी भगवान शंकर का अगर देखे तो भगवान शंकर ने आदिगुरु शंकर ने चारो धामों की स्थापना करके भारत के भागोलिक संस्कृतिक आध्यात्मी के एकी करलका उन्होंने कारे किया बद्रिनाथ के दारदाध धामों में उत्तर भारत और दक्षण भारत के ब्रामणों और पंडितों के संचालन की प्रक्रिया को शुरू करके उन्होंने उत्तर और दक्षण के बीच की सांस्कृतिक सेथ के निर्मान का भी कारे किया देश के सांस्कृतिक और आध्यात्मिक एकी करण और भोगोलिक सीमा का चिन्धांकन और रूपांकन भी आधिगुरु शंकराचारी ने किया और यहीं आधिगुरु शंकराचारी की करमस्थली रही तपस्थली रही और महा समाधी अस्थली भी रही इस समय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी भगवान आदिगुरु शंकराचारे जी की समाधिस्थली पर पहुचे हैं उन्हें पुषपांजली अर्पित करने के लिए समूची ये समाधि नश्थ हो गई थी साल 2013 के महाप्रलय में जलप्रलय में और प्रधानमंत्री नरेंद् निर्देशन में और उनके ही दिशानिर्देश में इस पूरी के पूरे समाधिस्थल को विक्सित किया गया भगवान शंकराचारे की प्रतिमा का नावरण इससे पहले नवंबर 2020 में जप्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आये थे तो उन्होंने उसका लोकार पढ़ किया श समाधिस्थली में पुषपांजली अर्पित करने के लिए निश्चित तोर से अगर देखें तो कालखंड का सनातन संस्कृती का कालखंड उन पनों का उन खणों का भी उन वर्षों का भी उन सताप्दियों का भी गबाह रहा जब हमारी संस्कृती ही यहां से सनातन तो होने के कगार पर थी लेकिन भगवान शंकर आदिगुरु शंकर आचारे की महान कृपा और उनके शंकर दिगविजय के द्वारा पुनरस्थापना की गई सनातन संस्कृति की और भारत भारती की भारती ये पूरे सदातन संस्कृति की पुनरस्थापना का श्रे आदिग गोलिक सीमा का चिन्धानकन किया बलकि भारत भूमि में रहने वाले भारत भारती के पुत्रों को उन्होंने सनातन संस्कृति के दिव्य अनुपालक के रूप में उन्होंने भगवान शंकर ने इस पूरे के पूरे सनातन संस्कृति की पुनरस्थापना का कारे किया अगर साथवी आठवी शताब्दी में आधि गुरु शंकराचारे ने सनातन संसर्थी की पुनरस्थापना की तो वहीं एक कर्मयोगी के रूप में आधि गुरु शंकराचारे को पुश्पांजली अर्पित करने पहुचे हैं प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी और पवित्र जल को अपनी आँखों से लगा कर वो अपने उस संकल्प को और जादा मजबूत कर रहे हैं जो राष्ट्र निर्मार के और जगद गुरु भारत की संकल्पना को साकार करते हैं जगद गुरु शंकराचारी ने अगर सनातन संस्कृती के सभी दिव्य स्तंभो की पुनरस्थापना की तो प्रदानमंत्री नरेंद्रमोदी ने इस अपने आठ वर्ष के कारेकाल में सनातन संस्कृती और भारत भारती ये ताकि अनेक प्रकाश स्तंभो को भी पुनरस्थ मागंगा को गंगाधर से मिलाने का पुनीत कारे करने वाले काशिव विशुनाद धाम के कॉरिडोर के शिवारपण की बात हो या फिर अभी चंद दिनों पहले महाकाल के दरबार में महाकाल लोग महाकाल कॉरिडोर के शिवारपण की बात हो अनेक ऐसे अद्भुत दिव्य चिरस्थाई और काल के कपाल पर अमिट हस्ताक्षर के रूप में किये گया ऐस bunny कार्य हैं जो विश्ता के सामने नए भारत के अब भुदय के रूप में प्रतिश्थित करते हैं और ये पूरा अश्रे प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी को जाता है कि अगर साथवी आठवी शताबदी में एक कहना अतिशयोक्ति नहोगी कि अगर साथवी आठवी शताबदी में आदिगूरु शंकर अचारे ने सनातन संस्कृतिक पुनरस्थापना का कारे किया शंकर दि दिव्य आध्यात्मिक और दिव्य धार्मिक और दिव्य भारत भारतियता के प्रकाश इस्तंब के रूप में विस्तारित कर रहे हैं उनका निर्माण कर रहे हैं आज पूरी दुनिया ये देख रही है कि किस तरीके से नए भारत का अभ्युदय हो रहा है आज पूरी दुनिया देख रही है कि किस तरीके से संकल्प की सिद्धी हो रही है आज पूरी दुनिया देख रही है कि वो भारत जो कि वसुधयो को टुम्बकम की बात करता है, वो भारत जो कि सर्वे भवंतु सुकिना, सर्वे संतु निरामयह की बात करता है, वो भारत जो कि लोगों के कल्याण की बात करता है, वो भारत जो कि धर्म की जय हो, अधर्म का प्रणाश हो प्राडियों में सद्भावना हो विश्व का कल्याण हो ये कामना करता है वो भारत किस तरीके से नए भारत की रूप में पूरी दुनिया के सामने उसका अब ध्युदय हो रहा है चायात्मनिर भारत की संकल्पना को साकार करने की निश्ठा हो या फिर भारत को विश्व के पटल पर स्थापित करने की कामना प्रधानमंत्री नरेंद्रबोदी प्राण प्रण से अपने सभी संकल्पों की सिद्धि में जूटे रहते हैं और इनी संकल्पों को और द्रहता मिलती है जिब प्रधानमंत्री नरेंद्रबोदी पहुँशते हैं ऐ प्रधानमंत्री नरेंद्रमोदी को आउसर मिला है, पुनीत आउसर मिला है, राष्टर निर्मार का, तो एक राष्टर सेवक के रूप में, सनातन संस्कृति के ध्वजबाहक के रूप में, एक धर्मपरायण रूप में, कर्तव विपरायण रूप में, सनातन संस्कृति के स इस तरीके से 2013 की विभीशका के बाद इस पवित्र धाम का रूपांतरल हुआ है, कायांतरल हुआ है, पुनर दिर्माड हुआ है, पुनर विस्तार हुआ है। का निर्माड और इस दिव्वे धाम के चारों तरफ सुरक्षा के अभेद्य दीवार का निर्माड, केदार्नाथ मंदिर से पैदल मार्ग और चबूतरे का निर्माड, केदार्नाथ मंदिर परिसर के चोड़ी करण का कारे, केदार्नाथ से गरुल चट्टी तक पैदल मार्ग का निर्माड सरस्वती नदी पर फुल बंद कर तयार किया जा चुका है आप देख सकते हैं कि यह जो पूरा का पूरा आप अभेद दीवार सरीखा यह निर्माड देख रहे हैं यह पुर्धाद में